वाह वाह वाह, ये देखिए, इसे कहते हैं ढाबा स्टाइल सब्ज़ी। कितनी मज़ेदार लग रही है। आ रहा है ना देखकर मुँह में पानी? वाह। Hello guys, taste with Mamta की किचन से मैं Mamta Sharma, देवभूमि Uttarakhand से आपका स्वागत करती हूँ। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही चटपटी, मज़ेदार और कभी ना टेस्ट भूलने वाली एक ऐसी सब्ज़ी लेके आई हूँ कि जिसका कोई जवाब नहीं। तो आज मैंने बनाई है बिल्कुल प्रॉपर ढाबा स्टाइल बैगन की सब्ज़ी, आलू और बैगन की सब्ज़ी। तो आइए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। चलिए। तो गाइस, ये ढाबा स्टाइल बैगन की सब्ज़ी बनाने के लिए बिल्कुल बहुत ही मज़ेदार सी चटपटी और लाजवाब बनती है ये सब्ज़ी बहुत ज़्यादा। तो उसको बनाने के लिए मैं आपको दिखाती हूँ। मैंने यहाँ पे ये करीब एक किलो करीब मेरे बैगन हैं और चार मैंने मीडियम साइज़ के आलू हैं जो छील के यहाँ पे पानी में डाल के रख दिए हैं। यहाँ पे दो मैंने बड़े साइज़ के टमाटो लिए हैं, आप चाहें तो मीडियम साइज़ के हो तो तीन ले सकते हैं। और दो मीडियम साइज़ के मैंने प्याज लिए हैं, वो भी मैंने यहाँ पे इस तरह से कट करके रखे हुए हैं। और एक छोटा सा टुकड़ा मैंने यहाँ पे अदरक का लिया है जो मैंने इस तरह से कट कर रखा है। आप चाहें तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग हरी मिर्ची भी कट करके रख सकते हैं, लेकिन मैं नहीं डालूँगी इसे क्योंकि हमारे यहाँ मिर्च कम इस्तेमाल होती है। तो चलिए अब क्या करते हैं, सबसे पहले मैंने जैसे आलू छील के पानी में डाल दिए, इसी तरह से बैगन को भी पहले हम कट कर लेते हैं और चेक कर लेते हैं कहीं ख़राब ना हो कोई। चलिए इसका ऊपरी हिस्सा मैं अलग कर दूंगी। ये मैं सब्ज़ी में नहीं डालती हूँ क्योंकि बाद में कई बार ये लकड़ी जैसा मुंह में आता है ना तो गले में भी फंसने के चांसेस रहते हैं। तो ऐसे ही मैं इसको देख लीजिए, बिल्कुल साफ़ है बैंगन, और इसको इसी तरह से रफली चॉप कर दूंगी। ढाबों में जो बनता है आप देखिएगा, खाने में इतना टेस्टी होता है वो, लेकिन बनता इतना इजी तरीके से है ना कि हम सोचते हैं पता नहीं उन लोगों ने कितनी मेहनत की है इसको बनाने के लिए। कोई मेहनत नहीं होती। ये देखिए, ये बिल्कुल बैंगन साफ़ है, बिल्कुल रफली चॉप करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारी सब्जियां कट करके रख दी हैं। यहाँ पे बैगन भी काट लिए हैं, आलू भी मैंने ये रफली ऐसे स्क्वायर वाले चॉप करके रख दिए हैं और बाकी मैं आपको पहले बता चुकी हूँ। तो अब चलते हैं हम गैस की तरफ को। गैस तो फ्रेंड्स, गैस में मैंने कुकर रख दिया है, इसे हम कुकर में बनाएंगे। ये तभी बिल्कुल बहुत ही बढ़िया घुटे हुए जो घुटवा बैंगन से होते हैं ना, तभी बन पाएंगे वो। तो ये देखिए, चलिए अब हम क्या करते हैं, कुकर में ऑयल डालते हैं। ऑयल के लिए मैं मस्टर्ड ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ, आपको जो ऑयल पसंद हो आप उसमें डाल सकते हैं।
ऑयल गर्म हो चुका है। अब हम इसमें ये वन फोर टीस्पून करीब हींग डालेंगे। हींग टेस्ट और डाइजेशन दोनों के लिए बहुत अच्छी होती है तो ज़रूर डालिए। ये हाफ़ टी स्पून करीब यहाँ पे ज़ीरा डाल देंगे। ज़ीरे को चटकने देते हैं। तो जीरा चटक चुका है और अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसमें ये अदरक डाल देंगे। और तेल तेज़ गरम है ना तो इसी हाथ हम प्याज भी डाल देंगे और इसको थोड़ा सा हिला लेते हैं। बहुत ज़्यादा इसको ब्राउन नहीं करेंगे ना थोड़ा थोड़ा ही करेंगे। तो ये प्याज हल्का हल्का सा भुन चुका है और हमें बिल्कुल ऐसा ही चाहिए, बहुत ज़्यादा हम इसको ब्राउन नहीं करेंगे। तो अभी हम क्या करेंगे इसमें, ये आलू हम इसमें डाल देंगे निकाल के सारे और इसको हिला लेंगे थोड़ा सा। और इसी हाथ ये बैंगन भी डाल लेंगे। बैंगन डालने के बाद अब हम ये सारे टमाटो यहाँ से ऊपर से डाल देंगे और इसमें अब हम बेसिक मसाले डालेंगे। तो मसालों में सबसे पहले मैंने आधी चम्मच करीब हल्दी पाउडर लिया है। ये वन फोर टी स्पून मैंने मिर्च ली है। मिर्च और नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कीजिए। और ये एक चम्मच भर के मैंने यहाँ पे धनिया पाउडर लिया है। और नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डालिए। मैं यहाँ पे ये एक चम्मच करीब नमक डाल रही हूँ। और बहुत थोड़ा सा वन फोर टी स्पून गरम मसाला। और ये आधी चम्मच किचन किंग मसाला, जो बहुत ज़्यादा इसके स्वाद को बढ़ा देगा। ठीक है? तो अभी हमने इसमें सारे मसाले डाल दिए हैं। अब हम इन्हें अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए, हमने बहुत अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है और अब हम इसे ढक लगा देंगे। हमने इसको ढक लगा दिया है और अब इसमें हम तीन से चार विसल आने देंगे ताकि ये बहुत अच्छे से कुक हो जाए और घुट जाए, क्योंकि तो इसमें हम तीन से चार विसल आने देते हैं। तो फ्रेंड्स, इसमें चार विसल आ चुकी है और अब ये स्टीम भी इसकी निकल चुकी है। तो अब हम इसको खोल के दिखाते हैं आपको। ये देखिए कितने बढ़िया से ये तैयार हुई है। ये देखिए, बहुत अच्छे से ये गल चुकी है और पानी भी जिसमें अभी काफ़ी है वैसे एक्स्ट्रा, लेकिन ये इसी तरह से इसे घोट के, तभी ये घुटुआ टाइप की बोलते हैं इसको इसको घोट घोट के बनाया जाता है। ये वाली आलू बैंगन की जो होती है ना, बहुत ज़्यादा मज़ेदार से होती है। तो ये मैं एक करछी की मदद से इसको घोटती हूँ। तो आप भी इस तरह से करछी ले लीजिए और ये कुछ आलू को फोड़ लीजिए और बहुत ही बढ़िया से ये इसका सारा पानी आलू अपने आप में सोख लेंगे और पानी इसका कम हो जाएगा अपने आप। तो बहुत ही बढ़िया सी बनी है, बिल्कुल लग रहा है कि हाँ वाकई में ही जैसे ढाबों में होती है ना, जहाँ वहाँ प्रेजेंट की जाती है जैसे वहाँ पे, बिल्कुल इसी तरह की होती है। आप देख पा रहे होंगे ये इसी तरह से लटपटी सी बिल्कुल मज़ेदार सी सब्ज़ी होती है। तो चलिए इसको आपको सर्व करके दिखाते हैं। वाह, ये देखिए, ये कितनी मज़ेदार सी बनी है आलू बैंगन की सब्ज़ी। बिल्कुल देखकर प्रेजेंटेशन से बिल्कुल यही लग रहा है कि जैसे हम लोग ढाबों में खाते हैं या कभी-कभी आपने अगर गुरुद्वारों में लंगर अगर खाया होगा ना कभी, तो वहाँ पर भी ये इसी तरह से बनाई जाती है। बहुत ही कमाल की होती है और टेस्ट का तो इसका जवाब ही नहीं है। तो इसको इस तरह से थोड़ा-थोड़ा हम धनिए से गार्निश कर देते हैं। ये देखिए कितना बढ़िया से ये सब्ज़ी बनके तैयार है। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए और आप अगर एक बार इस तरह से बनाएंगे तो वाकई में आप कहेंगे कि बहुत ही बढ़िया बनी है। तो फ्रेंड्स, I hope कि आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल पे जाके उसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए एंड शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपको मेरी ये रेसिपीज़ कैसी लगती हैं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, थैंक यू.